आपके पास redmi 12 है, 12 सीरीज़ का कोई और फ़ोन है, तो यहाँ पे आप home screen ki setting kaise kar सकते हैं। home screen ki setting के लिए आप स्क्रीन पे टच करके रखेंगे, यहाँ पे आपको सबसे पहले वॉलपेपर का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे वॉलपेपर पे क्लिक करके वॉलपेपर आप कोई सा बढ़िया सा लगा लेंगे। ठीक है, मान लो कोई भी एक वॉलपेपर आपने पिक कर लिया, अप्लाई कर लिया। क्योंकि हम बेसिकली home screen की बात कर रहे हैं तो मैं पूरा home screen का ही बता देती हूँ। ये हो गया home screen पे वॉलपेपर सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल। फिर आ जाता है विजेट आपका। विजेट पे जाएंगे तो यहाँ पे क्विक फंक्शन आप ऐड कर सकते हैं, कुछ एरोप्लेन मोड का या इसका एक छोटा सा टैब ऑन आपकी स्क्रीन पे आ जाएगा, आप डायरेक्टली उस पे जाके क्विक setting कर सकते हैं। क्लॉक स्टाइल यहाँ से चेंज कर सकते हैं, जैसे कि ये वाला क्लॉक चाहिए तो ये लगा लेंगे। बस आपको ऐसे टच करके यहाँ पे छोड़ना है स्क्रीन पे, ये आपका ऐड हो जाएगा। यहाँ पे स्पेस नहीं है, पहले तो मैं इसको रिमूव कर लेती हूँ यहाँ से। अब यहाँ पे क्लॉक स्टाइल चेंज कर लेते हैं, मतलब विजेट ऐड कर लेते हैं। तो कह रहे हैं स्पेस नहीं है यहाँ पे इनफ, तो कुछ चीज़ें आप यहाँ से हटा देंगे, स्पेस हो जाएगा। तो देख सकते हैं ये सेट हो चुका है। ठीक है, और इसी टाइप से आप स्टेटस बार वगैरह भी, ये जो सर्च बार है ये भी ऐड कर सकते हैं। और अब चलते हैं हम दोबारा से विजेट के ऑप्शन पे। यहाँ पे कैलकुलेटर का शॉर्टकट, नोट्स का, म्यूज़िक का, इन सब का शॉर्टकट आप लगा सकते हैं। ठीक है, ये तो हो गई ये चीज़ें। अब बैक करके आप जाएंगे setting पे। अब setting पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ट्रांजिशन इफेक्ट आ जाता है। ट्रांजिशन इफेक्ट पे आप जो ऐसे स्लाइड कर रहे हैं ना पेज को, उसके बीच में जो ट्रांजिशन हो रहा है इसको आप क्रॉस फेड, ये वाला और ये पेज वाला, ये काफ़ी अलग-अलग आ गए, रोटेट हो गया, आपको खुद ही देखने को मिल जाएगा कैसा दिख रहा है। डन पे क्लिक कर देंगे, चेंज हो गया है। अब ऐसे करके आप बैक कर लेंगे। अब ऐसे करेंगे ना तो देख सकते हैं आप ये क्यूब के स्टाइल में आ गया। फिर से आप टच करके जाएंगे और सेट डिफ़ॉल्ट स्क्रीन पे अगर आप क्लिक कर दें तो ये स्क्रीन आपकी डिफ़ॉल्ट सेट हो जाती है, लेकिन मैं ये सेट नहीं करूँगी। और बाकी यहाँ पे लेआउट इसका चेंज कर सकते हैं। लेआउट फोर इस टू सिक्स ठीक है, आपको ज़्यादा छोटा करना है या बड़ा करना है तो आप यहाँ से इसको ऐसे चेंज कर सकते हैं। तो देख सकते हैं ऐसे आ जाएगा, लेकिन ये ज़्यादा कुछ खास नहीं लग रहा, ये ठीक है।
अब यहाँ पे fill cell of uninstalled app, ये ऑन रखेंगे हमेशा। इससे क्या होता है, आपके आइकन बिखरते नहीं हैं। अगर एक जगह से आइकन को मूव कर दिया तो उस जगह पे कोई और आइकन एडजस्ट हो जाता है, बिखर बिखरा हुआ नहीं लगता home screen आपका। और home screen layout lock कर सकते हैं इसको ऑन करके, जैसे कि आइकन बच्चे टच करके इधर उधर मूव कर देते हैं तो आइकन मूव नहीं होगा उनसे, अगर ये लॉक रहेगा तो। अनलॉक कर देंगे तो आप टच करके इधर उधर कहीं पे भी शिफ्ट कर सकते हैं आइकन को। अब मोर पे क्लिक करेंगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा। अब यहाँ पे ये वाला ऑप्शन है ऐप ड्रॉर का, ये क्लासिक का हो गया। जो बड़े बूढ़े होते हैं नॉर्मल यूज़र वो ये यूज़ कर सकते हैं, वैसे बड़े बूढ़ों के लिए नहीं है, मतलब ये क्लासिक है, एक ही पेज पे सारा आ जाता है, ऐसे स्लाइड करना होता है बस, नीचे वाला गायब हो जाता है। ऐप ड्रॉर करेंगे तो नीचे से ऐसे स्वाइप अप करेंगे तो आ जाएगा स्क्रीन पे एप्लीकेशन। और लाइट मोड में क्या होता है, एकदम मिनिमल से दो तीन एप्लीकेशन जो बड़े बड़े आपको स्क्रीन पे दिखते हैं, तो ऐसे करके दिखेगा light mode. App drawer best है। और ऐप सजेशन मैं यहाँ से बंद करके रखूँगी ताकि कोई एप्लीकेशन चलाऊँ तो सजेस्ट ना करे बार बार कि ये आपने अभी चलाया था। और यहाँ से कैटेगरी वगैरह आप बंद करके रख सकते हैं, जैसे कि कैटेगरी होती है ना कम्युनिकेशन की आती है, एंटरटेनमेंट ये सब की, तो इसको मैं बंद करके रखती हूँ। बैकग्राउंड कैसा रखना है इसका, डार्क रखना है, लाइट रखना है कैसा, और ट्रांसपेरेंसी इसकी कम ज़्यादा कितनी रखनी है, अप्लाई कर देंगे। ये देख सकते हैं कैसा आ गया ये, है ना। और इसके बाद यहाँ पे आप फिर से मोर पे जाएंगे, ऐप ड्रॉर पे जाएंगे और स्क्रॉल आपको यही रखना है, place new app on home screen, ये ऑन कर लेंगे हमेशा, इसको ऑन रखना है क्योंकि जब प्ले स्टोर से कुछ डाउनलोड करेंगे तो ऐप ड्रॉर पे ही आएगा, मतलब एक कॉपी तो उसकी home screen पे भी आनी चाहिए ना, तो इसलिए इसे ऑन रखेंगे। इसके बाद बैक कर लेंगे। अब ये हो गया डिस्कवर मोड, जो ऐसे स्लाइड करते हैं तो आपका डिस्कवर मोड आता है ना, न्यूज़ वगैरह, तो ऐप वॉल्ट या डिस्कवर मोड कुछ भी लगा सकते हैं। नन कर देंगे तो न्यूज़ रिमूव हो जाएगा, जो लेफ्ट स्वाइप स्क्रीन होती है। और ये हो गया नेविगेशन, यहाँ से आप फुल स्क्रीन कर सकते हैं और ये बटन वाला कर सकते हैं। बटन वाला सेट कर लूँगी मैं, बैक कर लेंगे। और ये ये तो मैंने आपको बता ही दिया है, ये लॉक वाला भी बता दिया है। बैकग्राउंड का कलर कैसा होना चाहिए, डिफ़ॉल्ट रहने दूंगी मैं, आप कलर चेंज कर सकते हैं। और home screen layout मैंने आपको बता दिया है, four is to six, global icon animation ये आप ऑन रहने देंगे। और यहाँ पे शो मेमोरी स्टेटस ऑन रहने देंगे और शो सजेशंस, शो सजेशन तो मैंने बंद कर दिया है। मेमोरी स्टेटस ऑन रहने दूंगी। मेमोरी स्टेटस ये होता है कि जैसे कि आप ये जो रिसेंट टास्क है यहाँ पे मेमोरी शो कर रहा है ना कि इतना जीबी आपका बचा हुआ है, इतना आप प्लस कर सकते हैं, और ऐसे करके रैम फ्री कर लेंगे तो इतना जीबी हो जाएगा।
ये मेमोरी स्टेटस है। तो ऐसे करके आप सेटिंग कर लेंगे। तो देख सकते हैं home screen बहुत ही ज़्यादा कूल लग रही है। बाकी इस पे जाएंगे तो ऐप ड्रॉअर की सेटिंग है, यहाँ से आप इसको मैनेज कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।